तो मेरे यारो क्या आप यह बात जानते हो कि CS2 गेम खेल के आप चिकन बनाना सीख सकते हो बिल्कुल गेम खेलो और शेफ बनो ओके शो मी चिकन बनाने की इस रेसिपी को जानने के लिए देखते रही है इस्टरेग हंट एपिसोड एट जहाँ आज हम बात करेंगे CS2 गेम के इस्टरेग्स के बारे इस गेम में 50% इस्टरेग्स तो इंफर्णो मैप ही होल्ड करता है जैसे मैप की रिनूस पोजिशन पे आपको इस रूम का एक गेट दिखता होगा तो मैं आपको बता दूँ डेवलपर कॉंसोल की मदद से आप वाल के थू भी जा सकते हैं और वाल के थू जाते ही आपको मिलता है यहाँ पे एक मॉनिटर और सोफा सेट स्पीकर्स के साथ और मॉनिटर पर हम देख सकते हैं यहाँ पे CS2 Swords का मेन मेन्यू स्क्रीन है तो यास यह बिल्कुल हमारे नॉस्टाइल जिया की याद दिलाते है यह सिफ एक स्टाइटिक वाल पर ही नहीं है बलकि अगर आप इसके थोड़ा क्लोज जाएंगे तब आपको सुना ही देगी एक पूरे मैच की आउडियो तो बिल्कुल अपनी यादोगों तरो ताजा कीजिए इन साउंड्स के साथ पूरे स्ट्री लादे की यादे की यादे एक यादे एक पूरुडर्स्वे वादे एक अच्छा devs की तरफ से लिखा हुआ CS note भी अवेलेबल है अपार्टमेंट पोजिशन पे आप जाते हैं तब इस note को आप देख सकते हैं लेकिन अभी ये थोड़ा सा उल्टा दिख रहा है चलिए developer console का यूज़ करके इसमें भी घुशता है तो अभी भी लिखे हुए words clear नहीं है मेरे जाल से ये simple एक Counter-Strike 2 note है जो की developers द्वारा लिखा गया था पागि आप अगर इससे decrypt कर पाएं तो comment में मुझे जरूरू बताईए कि क्या लिखा है अच्छा इस map में कुछ easter eggs ही नहीं बलकि fun parts भी available हैं terrorist spawn position पे आपको यहाँ पे bells दिखती हूँ आप इन bells के साथ interact भी कर सकते हैं और इन्हें बजा भी सकते हैं जैसा Valorant में आप musician बन जाते हो उसी तरह से आप इसमें भी musician भी बन सकते हो लेकिन अपने हिसाब की tone बना के steam community की कई सारी वीडियो में तो मैंने अलग-अलग tone और music बनते हुए भी देखें अच्छा ये बाद तो आप सभी को पता हो कि Counter-Strike 2 में हर मैप को बिल्कुल redesign किया गया था बेसिक्स वही थे पर थोड़े बहुत ग्राफिकली और टेक्शर में चेंज लाकर मैप्स को पूरी तरह से redesign किया गया है मैप की upstairs पे जाते हैं तब आपको यहां जाते ही मिलेगी ये painting इस painting को अगर आप ध्यान से दिखें तो इसके नीचे लिखा है इंफर्णो और डे बेसिकली ये CSGO के इंफर्णो मैप का reference जो की community में टॉप मैप्स की position पे आता है इंफर्णो मैप नहीं बलकि और पास मैप भी इस्टर एक से भरा हुआ है जैसे मैप की अपर पार्क position पे अगर आप जाते हैं तब यहां पे हमें party होती हुई दिख रही है जहां पे खाना रखा है कुपारे लगे हुए हैं और कुछ mascots भी रखे हैं तो मैं आपको बता दू कि यह mascots कोई आम mascots नहीं है बलकि यह सीधा reference है left for dead के mascots का जो की left for dead में भी अपियर होते हैं अब इस मैप में सिधा left for dead game का ही reference नहीं बलकि portal 2 game का भी reference है मैप की side alley position पे अगर हम पहुचते हैं तब इस gate के थोड़ा ज़ादा close जाने पे हमें एक music सुनाई देता है ध्यान से सुने तब अब मैं आपको बदा दू कि यह music किसी और game करने बलकि portal 2 का soundtrack है CSGO की e-sports community कितनी बड़ी और कितनी ज़्यादा successful है यह बताने कि मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि यह game अपने best e-sports moments को इतना ज़्यादा respect पे करता है कि map पे उनकी graffiti जरूर छोड़ता है तो map के bomb side B position पे आपको यह graffiti दिखती होगी जिसमें एक बंदा bomb diffuse कर रहा है fire में रहते हुए तो मैं आपको बता दू यह सिफ graffiti नहीं बल्कि पूरा respect पे गिया गया है all four को क्योंकि ESL League 2014 के semi finals में all four ने literally अपने आपको sacrifice करते हुए molly के अंदर bomb को diffuse किया था तो basically इस तरह से एक नई तरह की diffuse term हमें एक देखने को मिली जिसे कहते हैं angel diffuse यह game सिफ कुछ best moment नहीं बल्कि कई best moment की graffiti हमें show करता है जैसे मिराज मेपकी truck position पे आपको यह graffiti दिखती होगी जिसमें एक AWP है जिसमें punk लगे हुए है और 4 skull बने हुए है जो basically create की गई है to pay respect cold zara जिन्होंने MLG League 2016 में literally इसी position से no scope 4 kills लगातार किये थी जिसे basically कहते हैं the quado अब आप मुझे बताईए कि आपका सबसे interesting cse sports moment कौन सा था गेम में easter egg और reference ही नहीं बलकि details पे भी काफी अच्छी तरीके से काम किया है जो कि एक तरह से easter egg की तरह काम करते हैं और fun part भी लाते हैं जैसे bell ringing मैंने आपको बताया था उसी तरह से office map पे side hall position पे आपको ये soda machines दिखती होंगी ये soda machines सिर्फ यहाँ पे showcase के लिए नहीं लगाए गई हैं बलकि इनको shoot या फिर damage करने पे ये literally हमें soda bottles दिती हैं तो soda पीजिए और ठंडे हो जाईए इतना ही नहीं बलकि अगर आप एक PC enthusiast है तो PC को disassemble करने में कितना मज़ा आता है वो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं map के office position पे आप कई PC's देख सकते हैं तो ये PC's भी कहीं show off नहीं है बलकि पूरी तरह से interactable है इतना ही नहीं बलकि इन PC's के अंदर डाले गए parts भी पूरी तरह से interactable है RAM, processor, motherboard, PSU, hard disk, DVD writer हर एक चिज डिससेंबल की जा सकते हैं मैंने भी PC को पूरा डिससेंबल किया Here we have the big box we call the computer system unit. There are many things inside this computer system unit. Here is the video card. And the remaining element is a fan. Here we have the power supply which is plugged into. This power supply unit. All the cables of a certain color will carry electricity opponents of the computer. So I've removed the DVD burner and the floppy disk drives as well as the power supply. I've also removed the two hard drives. I've kept one to show you that it's connected to the motherboard with a port. It's the random access memory, the RAM. Here we have a printed circuit board which I can also remove. That's it, we've removed all the internal peripheral devices. और इस तरह के PC's डिससेंबल के बाद हम कह सकते हैं कि हम computer engineer बन गए अब फाइनली वो चीज जिसका आप सभी इंतजार कर रहे थे. तो रोस चिकन बनाने के लिए आपको चाहिए पहले तो फ्लेम और चिकन. तो फ्लेम आप चाहें तो इस ग्रेनेट से भी जनरेट कर सकते हो या मॉली यूज कर सकते हो. तो सिंबल है चिकन को लेना है और उसके ओपर मॉली कर देनी है. जिसके बाद आपको मिल जाएगा रोस टेइट चिकन. तो खाईए और बताईए इसका स्वाथ कैसा है. ये तो टट्टी है. तो हाँ बिल्कुल यही कुछ इंट्रस्टिंग, कुछ फणी और कुछ नॉलेजिबल चीजे थी about CS2. तो मुझे कॉमेट्स में बताईए कि आपको इन सब में से सबसे फेवरेट चीज क्या लगी. तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में या फिर नेक्स्ट लाइव स्ट्रीम में. तब तक के लिए सीया. तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट लाइव स्ट्रीम में.